Hello friends, कैसे हैं आप लोग। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel S S C J E A to Z पे। और आज के वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं S S C J E दो हज़ार पंद्रह में पूछा गया question, S S C J E mains का एक क्वेश्चन है, पंद्रह मार्क्स का क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, सबसे पहले देखिए क्वेश्चन क्या है। ठीक है, a mixture of gases expands at constant pressure, ठीक है, from one megapascal zero point zero three metre cube to zero point zero six metre cube. ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस है, यानी प्रेशर जो है इसमें कांस्टेंट रहेगा। वॉल्यूम कितना चेंज हो रहा है, zero point zero three metre cube से कितना, zero point zero six metre cube. ठीक है, with ninety kilo joule heat transfer to the system, यानी नब्बे किलो जूल हीट जो है सिस्टम को सप्लाई किया जा रहा है। ठीक है, if there is no work other than work done on the piston, ठीक है, find change in internal energy of the mixture. ठीक है, इसमें कई तरीके की गैसेस हैं, ठीक है, मिक्सचर है। अगर बात करें जो भी हम हीट सप्लाई करेंगे सिस्टम को, उसको हम पॉजिटिव कंसीडर करेंगे। जो भी हीट रिजेक्ट होता है, यानी heat rejected from the system, उसको हम क्या कंसीडर करेंगे, नेगेटिव। ये साइन कन्वेंशन आप लोग हर जगह ध्यान रखेंगे अगर thermodynamics की स्टडी कर रहे हैं तो। और अगर हम work done on the system, ठीक है, वर्क सिस्टम पे किया जा रहा है तो ये क्या होगा, नेगेटिव होगा। और अगर सिस्टम के द्वारा वर्क किया जा रहा है तो क्या होगा, पॉजिटिव होगा। एक बार और ध्यान दीजिए, ये आप नोट डाउन कर लीजिए कॉपी में कहीं भी। अगर हीट सप्लाई किया जा रहा है सिस्टम पे, ये गैसियस मिक्सचर की हम लोग स्टडी कर रहे हैं, तो इसमें हम क्या करेंगे, ये हमारा सिस्टम हो जाएगा। इसके अलावा जो कुछ भी होगा वो सराउंडिंग होगा। सिस्टम और सराउंडिंग को जो सेपरेट करेगा वो क्या कहलाएगा, बाउंड्री कहलाएगा। ठीक है, तो ये हीट सप्लाई किया जा रहा है अगर सिस्टम को, तो ये क्या होगा, पॉजिटिव। लेकिन अगर हीट रिजेक्ट किया जा रहा है सिस्टम से, क्यू रिजेक्टेड, तो ये नेगेटिव कंसीडर किया जाएगा। अगर work done on the system, system पे हम वर्क कर रहे हैं यानी गैस पे अगर वर्क कर रहे हैं तो ये क्या होगा, नेगेटिव होगा। और अगर सिस्टम हमारा वर्क कर रहा है यानी गैस अगर एक्सपेंड कर रहा है तो क्या करेगा, वर्क प्रोड्यूस करेगा। तो जो सिस्टम के द्वारा वर्क किया जा रहा है वो क्या कहलाएगा, पॉजिटिव वर्क कहलाएगा। तो यहाँ पे देखिए क्या कर रहा है, गैस एक्सपेंड्स, यानी ये जो है वर्क प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है, with ninety kilo joule of heat transfer to the system. System को हीट ऐड किया जा रहा है तो हीट भी हमारा पॉजिटिव होगा और ये जो वर्क किया जा रहा है ये भी पॉजिटिव होगा। इसके अलावा कोई वर्क नहीं है। ठीक है, तो ये तो बात आपके समझ में आई कि साइन कन्वेंशन क्या होता है हीट का और वर्क का साइन कन्वेंशन क्या होता है। ठीक है, अब बात करेंगे कि आपको एग्जाम में लिखना कैसे होगा। तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, गिवन।
एक यहाँ पे पीवी डायग्राम बना लेंगे आप, ठीक है। इस तरीके से एक लाइन जो होगा एक्सपेंड हो रहा है वन से टू, प्रेशर यहाँ पे कांस्टेंट है, प्रेशर आपको दिया गया वन मेगा पास्कल, ठीक है। अब ये वन से टू तक ट्रांसफ़र हो रहा है तो we one आपको दिया गया कितना, zero point zero three, V two कितना दिया गया जीरो पॉइंट जीरो सिक्स, ठीक है। तो ये जो नेट वर्क डन है एरिया अंडर the curve होता है, तो इसका एरिया निकालिए या फिर integration of P D V formula आप लोग जानते ही हैं। वर्क ट्रांसफ़र जो हो जाएगा integration of P D V निकाल लीजिए या फिर एरिया अंडर the curve कर लीजिए, ठीक है। तो प्रेशर दिया गया कितना, वन मेगा पास्कल, ठीक है। तो one into ten to the power three कर लीजिए, लास्ट में लगा दीजिएगा किलो जूल, ठीक है। Ten to the power three ले रहे हैं, ten to the power three जो बच रहा है उसको हम क्या कर लेंगे, किलो जूल में कन्वर्ट कर लेंगे, उसकी यूनिट को जूल से हम लोग किलो जूल में कर देंगे, ठीक है। अब P D V change in volume zero point six minus zero point zero three, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप निकालेंगे तो वर्क डन कितना आएगा, thirty kilo joule. Work done thirty kilo joule आपका निकल के आ गया यहाँ पे, ठीक है। अब आपको क्या दिया गया, हीट सप्लाइड दिया गया है, ठीक है। अब आपको यहाँ पे क्या दिया गया, हीट सप्लाइड कितना दिया है, नाइन्टी किलो जूल, ये भी पॉजिटिव होगा, वर्क डन मैंने कैलकुलेट किया है, ये तीस किलो जूल है। अब फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics आपको पता है, ठीक है। Q supplied is equal to change in internal energy plus work done, ठीक है। इसमें कई तरीके के वर्क होते हैं, बाउंड्री वर्क होता है आपका, एक्सपेंशन वर्क होता है, ठीक है। और अगर हम एक्सटर्नल वर्क कर रहे हैं किसी स्टर के माध्यम से तो कई तरीके के वर्क इसमें होते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा गया है, no other than work done on a piston, piston के अलावा कोई वर्क नहीं है। तो यहाँ पे क्या ले लेंगे हम, हीट सप्लाइड नब्बे is equal to delta U और वर्क कितना दिया गया है तीन, हमने कैलकुलेट किया तीस, वर्क कितना तीस किलो जूल हम लोगों ने कैलकुलेट किया है। तो यहाँ से अगर डेल्टा यू की वैल्यू आप फाइंड आउट करेंगे तो नब्बे माइनस तीस हो जाएगा, यानी साठ किलो जूल। ये साठ किलो जूल क्या आया, डेल्टा यू, ठीक है। तो ये साठ किलो जूल डेल्टा यू आया, पॉजिटिव है, यानी कि सिस्टम का इंटरनल एनर्जी जो है इंक्रीज हो जाएगा प्रोसेस के एंड में। तो S S C J दो हज़ार पंद्रह का क्वेश्चन है, पंद्रह मार्क्स का। इतना ही लिखने के बाद आपको जो है पंद्रह मार्क्स मिल जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग इस नीचे सोल्यूशन भी देख लेते हैं, ठीक है।
Work transfer delta W is equal to integration P D V one into ten to the power three into change in volume zero point zero six minus zero point zero three बराबर कितना आ जाएगा यहाँ पे तीस किलो जूल। हीट सप्लाई दिया गया है नब्बे किलो जूल, ठीक है। As per the first law of thermodynamics ये आपको लिखना पड़ेगा कि कौन सा लॉ आप लगा रहे हैं। कॉपी कुछ इस तरीके से ही आपको लिखने पड़ेंगे कि थोड़ा सा एग्जामिनर को ईजी से एग्जामिनर जो है समझ पाए कि आप करना क्या चाह रहे हैं या फिर कौन सा लॉ लगा रहे हैं, कौन सा फार्मूला यूज कर रहे हैं। तो Q supplied is equal to delta U plus W, यहाँ से डेल्टा यू निकल के आ जाएगा साठ किलो जूल, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चंस का आंसर देना है और कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you. Channel को जरूर सब्सक्राइब करें।